कितने प्रॉमिस करते हैं ना हम अपने आप से बड़े होते होते, कभी नई साल पे अपने अपको प्रॉमिसेज देते हैं कभी दिवाली पर, और सबसे जाधा प्रॉमिसेज अगर देखा जाए तो हम करते हैं अपने बर्थडेज पर. जब हमारा birthday आता है हर साल तो हम अपने आपको बताते हैं कि इस साल हम अपनी life में ये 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 करेंगे इस साल अपनी life को यहाँ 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 लेके जाएंगे लेकिन आप जानते हो कि हर साल हम लगबग भहीं खड़े होते हैं जो हमने अपने आपको promises करे होते हैं ना उनके आसपास भी नहीं पहुँचे होते हैं हम ऐसे ही मैं किया ऱगर था ठाथा अंहीं हैजbahn अपने वैड़ने फर सारे promises अपने आपको घरता था commitment के साथ follow कर सके दूसरों के साथ दिये हुए promises भी नहीं कर पाते हम सारे follow अपने साथ वाले कैसे करेंगे तो मुझे जो इस बार realize हुआ है वह realize हुआ है कि actual में यह जो promises है ना यह एक तरह से अपने mind पर वजन बन जाते हैं यह जो हम अपने आपको नएने मुकाम हर birthday पर या new year पर resolutions बना बना के देते हैं ना हम actual में इनको acceptance नहीं दे पाते हैं केवल उसी दिन के लिए हमारा motivation पीक पर जाता है लेकिन इस दुनिया में जितनी भी सारी जो challenges हमें देखने को मिलते हैं या जितनी भी सारी यह situations आती हैं जो उन promises और उन standard के हिसाब से complimentary नहीं होती हैं जब उन situations को हम face करते हैं तो हमारा motivation डाउन जाता चला जाता है और वो जो promises है वो unfulfilled रह जाते हैं और कई बार आपको पताई है मन में demotivation सा आता है उस demotivation में हम किसी से कह तो नहीं सकते लेकिन यह महसूस होता है कि यार तू आगे नहीं बढ़ रहा तू वहाँ नहीं पहुंच रहा जो तूने अपने आपसे वादे किये हैं उन वादों पर तू खरा नहीं उतर रहा है तो इस वीडियो में मैं किवल आपसे इतना कहना चाहूंगा कि कोई जरूरत नहीं है इतने सारे वादे करने की कोई जरूरत नहीं है अपने आप पर इतना वजन डालने की कि आपको यह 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 पचास वादे ने भाने है या इतनी सारी चीज़ें अपनी लाइफ में करनी है किवल एक वादा करना है अपने आप मैं रुक कर ये देखने लगता हूँ कि मैं मन्जिल पर पहुँचा या नहीं पहुँचा रास्ते पर आगे बढ़ा या नहीं बढ़ा अपने आपको जज करने लगता हूँ और कई बार जो फल है उसकी इच्छा में इंतजार में बैठ जाता हूँ और कई बार कभी तो नाराज होकर कभी कभी मायूस होकर कभी जादा खुश होकर अपने रास्ते पर आगे ना बढ़के वहीं पर इंतजार करने लगता हूँ तो लाइफ में उन प्रॉमिसे के पूरे ना हो पाने के बीचे जो एक रीजन मुझे समझाया वो है हमारा लाइफ में रुख जाना तो उस एक रीजन के लिए केवल एक प्रॉमिस जो आपको हमेशा अपने आप से करके रखना है लाइफ में कैसी भी सिचुएशन हो केवल इस प्रॉमिसे पे चलिए आपको लाइफ में कोई और प्रॉमिस करने की ज़रूत ही नहीं है और मुझे यकीन है एक प्रॉमिस निभाना कोई बड़ी बात नहीं है बड़े आराम से निभा सकते हो क्योंकि जिसने भी जिन्दगी में कोई बड़ा काम किया है उसका केवल एक ही रीजन रहा है वो रीजन है singularity of focus उसने एक चीज़ पे एक टाइम में focus किया है तो वो प्रॉमिस है कैसी भी situation हो रुकना नहीं है केवल चलते रहना है हार हो, जीत हो, खुशी हो, गम हो केवल आपको चलते रहना है और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ अगर आपके वल इस promise पर चलते हो तो जो भी आपके promises है चाहें आप उन्हें कभी करो अपने आपसे या ना करो आप life में उन उचाईयों पर पहुंचते चले जाओगे तो मेरा तो यही promise है इस birthday पर आप decide करिए कि आप अगले life changing day पर अपने आपसे क्या promise करने वाले हो या बहुत सारे promises करने वाले हो Thank you very much for watching This is Aakash Visharma, Life Coach I hope you enjoyed watching this video Please subscribe and share with your friends कर दो